दोस्तों आज की इस वीडियो में बेहद खास फ़ोन मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं, जो कि एक ऐसा budget range four G phone रहता है जो कि काफ़ी कम कीमत में आपको ऑफर किया जाता है और सेल वगैरह में तो आप इसे और भी कम कीमतों में ले सकते हैं। ये फ़ोन रहता है ओप्पो का A fifty eight और आपको देता है बजट में रहकर कुछ ऐसे Features जो कि नॉर्मली आपको देखने को नहीं मिलते। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलेगा। और ये फ़ोन मेरे को मिला है डी के जी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को। तो दोस्तों ये है ओप्पो का A fifty eight, एक ऐसा बजट रेंज फ़ोन जो कि आपको काफ़ी कम कीमत में मिल जाता है। हमेशा की तरह ओप्पो ने पैकिंग में कोई चेंज नहीं किया है। साइड में आपको कुछ Specifications दे रखी होती हैं जिसे कि आप ओवरव्यू कर सकते हैं। फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं। अगर हम इसके वेरिएंट की बात करें तो इसमें आपको एक सिंगल वेरिएंट देखने को मिलता है, वो है छः एक सौ अट्ठाईस का। साथ ही अगर आप देखेंगे तो अंदर की तरफ आपको ये एक छोटा सा पैकेट मिल जाता है और इसे बाहर निकालते हैं और देखते हैं तो इसमें सबसे पहले तो आपको एक कुछ क्विक स्टार्ट गाइड वगैरह देखने को मिल गई है। साथ ही सिम इजेक्टर पिन भी आपकी अंदर की तरफ रहेगी, जिसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और ये केस कवर रहता है। केस कवर यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट देखने को मिल गया है। जो इसकी एजेस रहती हैं वो मैट मैट फिनिश में रहती हैं और ओवरऑल क्वालिटी के मामले में मेरे को ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप जो है मतलब थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल सेफ्टी चाहते हैं तो आप अदर कवर्स को ट्राई कर सकते हैं। फ़ोन को निकाल कर साइड में रखेंगे क्योंकि पहले यहाँ पर निकालनी होगी इसकी एक्सेसरीज़। और एक्सेसरीज़ को निकालने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले तो इस चार्जर के दर्शन हो जाते हैं। और इस चार्जर की बात करी जाए तो इसमें आपको एक छोटा सा चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि देखने में भले छोटा सा लग रहा है लेकिन काफ़ी हैवी रहता है। और जैसा कि आउटपुट रेटिंग आप देख सकते हैं कि इसमें आपको तैंतीस वॉट का सुपर वोक टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, यानी कि चार्जर भले ही छोटा सा है लेकिन आपको सुपर फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। चूँकि इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी देखने को मिलती है तो लगभग छप्पन परसेंट चार्ज हो जाता है ये केवल आधे घंटे के अंदर, जो कि एक बहुत अच्छा पॉइंट रहेगा। और साथ ही आपको टाइप सी केबल भी ऑफर कर दी जाती है इस चार्जिंग सेटअप के साथ में, तो ये एक कहीं ना कहीं मतलब अच्छी चीज़ हो जाती है कि आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको टाइप सी के साथ साथ एक सुपर फास्ट चार्जर मिल गया है। तो दोस्तों ये चीज़ें एसेसरीज़ में देखने को मिली हैं। अब बात करनी होगी इस फ़ोन की, तो पहले एक बार फ़ोन को सेटअप करा लेते हैं, फिर डिटेल में डिस्कस करते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो दोस्तों फ़ोन हमारा यहाँ पर सेटअप होके ऑन हो गया है और अब हम बात करने वाले हैं सबसे पहले तो इसकी डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले का साइज़ अगर देखा जाए तो ये आपका six point seven two inches का होता है और एक I P S L C D panel इसमें आपको देखने को मिल गया है। I P S L C D panel की अच्छी बात ये होती है कि इसमें आपको ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है और जो कि इसमें इसमें आपको फील भी होगी जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे। हालांकि यहाँ पर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट जरूर मिसिंग देखने को मिला है और मुझे लगता है कि अगर वो और मिल जाता तो I P S L C D panel इसका एकदम फुलफिल्ड हो जाता, आपको कोई शिकायत ना रहती। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप देखेंगे तो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, छियासी पॉइंट छह परसेंट का होने वाला है और एक full H D plus resolution की डिस्प्ले मिल जाती है।
और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सेंटर में पंच होल देखने को मिल जाता है। जनरली मैं सेंटर में ही पंच होल थोड़ा सा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि अगर आप सेल्फी वगैरह लेने का शौक रखते हैं तो सेंटर में पंच होल कहीं ना कहीं मेरे को लगता है ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर आपको एट मेगापिक्सल का छोटा सा सेंसर देखने को मिल गया है, जो कि इस छोटे से पंच होल में रहता है। और ऊपरी हिस्से में अगर आप देखेंगे तो आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाएंगे और साथ ही यहाँ पर साइड में छोटे छोटे आपके सेंसर्स वगैरह रहते हैं। अपर सेक्शन अगर देखा जाए तो एकदम नीट एंड क्लीन होगा। साइड में आपको जो है यहाँ पर सिम स्लॉट देखने को मिल जाता है। और इस सिम स्लॉट की बात करी जाए कि भाई कौन सा आपको सिम स्लॉट देखने को मिला है, हाइब्रिड मिला है, डेडिकेटेड मिला है, ये अभी आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक डेडिकेटेड सिम स्लॉट। ये चीज़ बहुत अच्छी होने वाली है कि इसमें आप दो सिम के साथ साथ एक मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर पाएंगे। तो ये चीज़ मेरे को लग रहा है कि एक बहुत बेहतर बनाती है इस फ़ोन को कि आपको यहाँ पर एक्सपेंशन, मेमोरी एक्सपेंशन के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। और चूंकि अगर आप देखेंगे इसके दूसरी तरफ तो यहाँ पर आपको पावर बटन के साथ साथ जो है वॉल्यूम कीज़ देखने को मिल जाती हैं। और साथ ही यहाँ पर आपको एक चीज़ और देखने को मिलती है, वो रहता है यहाँ पर आपका जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर। अब दोस्तों चलना होगा, ये क्या खुल गया भाई, तो यहाँ पर मैंने इसे बंद कर दिया। और अब दोस्तों यहाँ पर चलना होगा, एक बार जो है बात करनी होगी इसके निचले हिस्से के बारे में, जो कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने में लगने वाला है। ऑडियो जैक दे रखा होता है, बहुत अच्छा पॉइंट है। एक माइक मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट भी रहेगा और ये आपके स्पीकर्स रहते हैं प्यारे से। और अगर हम इसके बैक पर नज़र डालते हैं तो मुझे इसका बैक पर्सनली काफ़ी इंटरेस्टिंग इसलिए लगा है क्योंकि यहाँ पर इसका कलर ऑप्शन जो है वो काफ़ी गजब का रहता है। हालांकि इसमें आपको ग्लोइंग ब्लैक और साथ ही डिजलिंग ग्रीन जो कि यहाँ पर ये है वो आपको देखने को मिल जाता है। ये ग्रीन कलर वाकई में काफ़ी शाइनी देखने को लग रहा है, काफ़ी ग्लॉसी आपको जो है शाइन देखने को मिल जाती है। अगर आप इसके Camera पैटर्न को देखेंगे तो इसमें आपको पचास मेगापिक्सल का Camera देखने को मिल जाता है और साथ ही दो मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाता है। ओप्पो की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है और ओवरऑल Camera का जो सेटअप है वो काफ़ी यूनिक जैसा नज़र आएगा आपको। और आजकल काफ़ी हद तक ओप्पो अपने फ़ोन्स में कुछ इसी तरीके का Camera सेटअप प्रेफर कर रहा है। और कलर ऑप्शन तो वाकई काफ़ी अच्छा है, तो आप कमेंट करके मेरे को बताइएगा कि आपको इसका कलर कैसा लगा। अब चलना होगा, बात करनी होगी एक बार इसकी इंटरनल स्पेसिफिकेशन के बारे में। सेटिंग ओपन करते हैं, चलते हैं भाई अबाउट फ़ोन सेक्शन में। और अबाउट डिवाइस के बारे में यहाँ पर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, मॉडल वगैरह की जानकारी है। प्रोसेसर की बात कर लेते हैं तो हीलियो का जी एटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिल गया है। और नैनो रिव्यू वेबसाइट के हिसाब से अगर हम इस जी एटी फाइव की रेटिंग देखें तो रिकॉर्डिंग डेट पर ये आपकी होती है लगभग थर्टी वन की और एक सी ग्रेड प्रोसेसर इसे मार्क किया गया है। Out of hundred thirty one वैसे तो कम लग रहा है, लेकिन अगर हम इसकी सी ग्रेड को देखें तो ये प्रोसेसर काफ़ी बेहतर आप मान के चल सकते हैं बिगनर लेवल पे। यानी कि अगर आप इसमें हल्की फुल्की गेमिंग करना चाहते हैं नॉर्मल फ्रेम रेट पर तो ये आपका साथ देने वाला है। साथ ही आपको रैम एक्सपेंशन के भी ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं सिक्स जी बी तक के। तो अगर आप इसका छः जी बी का वेरिएंट लेते हैं तो आपको ट्वेल्व जी बी की रैम आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। Camera वगैरह के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन है जिसे कि आप देख पा रहे होंगे। और एंड्रॉइड वर्जन आपका थर्टीन रहता है, जिसके आगे आने वाले समय में आपको अपडेट्स देखने को मिलने लगेंगे।
तो ये तो फिलहाल इसकी टेक्निकल Specifications नहीं है, लेकिन अब बात करनी होगी जाकर इसके Camera के बारे में। तो Camera काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और Camera के लिए भाई मैं पहले से आउटडोर में ले जाता हूँ, कुछ फोटोज़ वगैरह क्लिक करता हूँ, उसके बाद आपके सामने एक बार फिर से हाजिर होता हूँ। तो मैं इसे भाई आउटडोर में ले गया और यहाँ पर मैंने कुछ फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक की हैं इसके नॉर्मल सेंसर से। काफ़ी डिस्टेंस पर ये पेड़ वगैरह लगे हुए थे और यहाँ पर मैंने जब फ़ोटो को क्लिक किया है तो काफ़ी डिटेल मेंटेन होती हुई दिखाई दे रही है। और कमाल की बात दोस्तों ये है कि मैंने भी फिफ्टी मेगापिक्सल को मेगापिक्सल को ऑन नहीं किया था, इसके बावजूद भी आपको काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी और कलर्स देखने को मिलने वाले हैं। और फिफ्टी मेगापिक्सल की अगर, अगर बात की जाए तो ये रहता है आपका फिफ्टी मेगापिक्सल के साथ, जो कि और भी काफ़ी ज़्यादा शार्पनेस मेंटेन करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगेन मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि फिफ्टी मेगापिक्सल में आपको जूमिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है और कलर्स वगैरह तो काफ़ी ज़बरदस्त आ ही रहे हैं। ये फोटो भी मैंने फिफ्टी मेगापिक्सल से ही क्लिक करी थी और इसमें भी डिटेल्स आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छी देखने को मिल जाती हैं। ये जो फ़ोटो रहती है वो है इसके सेल्फी Camera से, और सेल्फी Camera की अगर हम बात करें तो काफ़ी शार्पनेस देता है, साथ ही साथ आपको एक अच्छे कलर्स भी देखने को मिल जाते हैं। मुझे भी पर्सनली काफ़ी पसंद आई है इसकी सेल्फी वाली इमेज। तो आठ मेगापिक्सल होने के बावजूद भी क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ ओप्पो ने तो यहाँ पर नहीं किया है। तो दोस्तों ये तो भाई इसकी Camera Performance रही है। आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि आपको इसका Camera कैसा लगा है। बाकी मेरी तरफ से तो भाई एक नंबर इसका Camera रहता है, जिसके लिए दोस्तों एक लाइक तो होना चाहिए। अब यहाँ पर चलना होगा इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में, जो कि यहाँ पर साइड माउंटेड रहता है और आप जैसे लगाते हैं कोई डिले नहीं है, आप जैसे ही लगाओगे खट से ओपन हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात तो इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर में देखने को नहीं मिली है। फेस लॉक जैसे ही आप सामने लाओगे ये अगेन थोड़ा सा एक डिले देखने को मिला है, बाकी एक बार में रिकॉग्नाइज कर रहा है, ओपन कर रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर रहती है कि फेस लॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर अपने आप में काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल गए हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं फाइनल Review के अंदर चलकर कि ये फ़ोन आखिर आप क्यों खरीद सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपने देखी इस Oppo A fifty eight की Unboxing. अब हम फाइनल Review के अंदर बात करते हैं कि आखिर आपको ये फ़ोन क्यों लेना चाहिए और सबसे ज़्यादा अमेजिंग चीज़ें इसमें क्या क्या रहती हैं। Features की बात तो मैंने आपके सामने कर ही ली है, फिर वो चाहे डिस्प्ले हो, उसका प्रोसेसर हो, या फिर इसकी बैटरी हो, या फास्ट चार्जिंग हो, ये सारी चीज़ें आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती हैं। लेकिन ये चीज़ें तब अच्छी देखने को और ज़्यादा अच्छी लगने लगती हैं जब इसकी प्राइसिंग आप जान लेते हैं। इसकी प्राइसिंग वैसे तो मैं वीडियो में डिस्प्ले नहीं करता और करनी भी नहीं चाहिए क्योंकि प्राइसिंग अप एंड डाउन होती रहती है, तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। लेकिन अगर ये बारह तेरह हज़ार रुपये के आसपास आपको फ़ोन मिल रहा है तो मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा फीचर पैक्ड रहता है उस कीमत के हिसाब से, क्योंकि इसका Camera भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, फास्ट चार्जिंग भी है, तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग है जो कि आपको मतलब काफ़ी हायर एंड के फ़ोन्स में देखने को मिलती है, और वो ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल गया है जो कि मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है। साथ ही इसका एक बड़ा भाई है जिसका नाम है ओप्पो का ए सेवेंटी एट, उसके साथ मैंने इसका Comparison कराया है और काफ़ी हद तक जो इसमें Features हैं उसमें कुछ Features और एड ऑन कर दिए जाते हैं, लाइक डिस्प्ले थोड़ा सा और अच्छी कर दी जाती है, फास्ट चार्जिंग को मतलब सड़सठ वाट की बना दी जाती है Oppo A seventy eight में, तो उसके साथ मैंने Comparison कराया है और कुछ कीमत बढ़ाकर क्या आप उसको ले सकते हैं या फिर इसी कीमत में ये फ़ोन आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन है, इस सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो वहाँ से जाकर आप उसे चेक करिएगा। लेकिन मेरी एक सलाह ये है कि अगर आप इसे खरीदने जा रहे हो तो पहले उस फ़ोन की Unboxing देख लो Oppo A seventy eight की, उसका Comparison देख लो और फिर डिसीजन लो कि भाई अगर आपको दो चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करके कुछ एड ऑन Features मिल रहे हैं तो क्या वो वर्थ it रहेंगे या फिर नॉर्मल आपके लिए यही ठीक है। इस डिसीजन पर आप तभी पहुंचेगा। तो वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, वहां से जाकर आप उसे चेक कर सकते हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तब तक के लिए दोस्तों हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।